Hello friends, welcome to Mission KVS. शुरू करेंगे प्रैक्टिस सेट फॉर बीपीएससी शिक्षक भर्ती, जिसमें आप पर्यावरण और विज्ञान के संबंधित क्वेश्चन देखेंगे और इस प्रैक्टिस सेट से आप ये पता लगा पाएंगे कि किस हद तक आपकी प्रिपरेशन हुई है, कहाँ पर आपका टॉपिक थोड़ा सा वीक हो गया है और कहाँ पर आपको दोबारा रिवीजन की ज़रूरत है। तो बिना किसी देरी के साथ शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि जब एक किस्म के पौधे, जब एक किस्म के पौधे क्या होते हैं, बड़े पैमाने पर नियमित रूप से उगाए जाते हैं, यानी कि जब एक किस्म के पौधे नियमित रूप से क्या करते हैं, बड़े पैमाने पर उगाए जाते हैं, उसको क्या कहते हैं? आप देख सकते हैं, ए है अनाज, बी है फसल, सी है कृषि, या उपयुक्त में से एक से अधिक, यानी कि दो आंसर हो सकते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर कौन सा हो सकता है? जाहिर सी तौर पे जब एक जगह पे ज़्यादा फसल उगाते हैं या बहुत सारे पौधे एक ही किस्म के उगाते हैं एक ही स्थान पे, बट पैमाना क्या हो, बड़ा हो, तो उसको हम क्या कहते हैं? बिल्कुल सही आंसर होगा आपका, उसको हम फसल कहेंगे, ऑप्शन नंबर बी। तो पहले का क्या होगा? Option B. शुरू करते हैं अगला, राइजोबियम। अब राइजोबियम नामक जीवाणु होता है एक, किस फसल के जड़ में पाए जाने वाले ग्रंथियों में उपस्थित होता है? अब राइजोबियम जो है ये एक प्रकार का जीवाणु है, ये पौधों की जड़ों में होता है। अब किस प्रकार के पौधे की जड़ में होता है? रेशेदार जो फसल होती है उनमें, अनाज की फसल होती है उसमें, या फलीदार होती है उसमें। अब आपको देखना है ये, तो ए है, बी है, सी है, या फिर डी की उपयुक्त में से एक से अधिक, या फलीदार अनाज, अनाज या फलीदार, या फिर रेशेदार अनाज, या फिर फलीदार और रेशेदार। तो कोई भी इसमें से हो या फिर इनमें से कोई भी ना हो। तो इसमें पांच ऑप्शन है, तो पांच ऑप्शन का जो नया सेटअप चल रहा है उसके अकॉर्डिंग देख सकते हैं आप कौन सा आपका सही है। उसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, फलीदार फसल में जो है राइजोबियम नामक जीवाणु पाया जाता है, यानी कि जहाँ पे फलीदार फसल होती है, फलीदार होती है उसमें पाया जाता है ये, ठीक है। तो ये क्या काम करता है, ये ये प्रोटीन बनाने का काम करता है, ध्यान रखना। चलो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है हमारा कि ग्रीष्म ऋतु में लगाई जाने वाली फसल कौन सी है। अब ग्रीष्म ऋतु चल रहा है, पता ग्रीष्म मतलब क्या, ठंड से है, ठंड से है, ग्रीष्म है, विंटर से है, तो वो क्या खरीफ है, रबी है, ये जायद फसल है। तो ये कृषि का पार्ट है, कर चुके हैं। रबी है, जायद है, खरीफ, कौन सा होगा इसमें से? तो जी हाँ, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जायद फसल जो होती है वो हमारी ग्रीष्म की सर्दी की फसल होती है, ठीक है। अब question number four, question number four क्या कहता है, कौन सा जंतुओं द्वारा प्राप्त खाद्य पदार्थ है। अब जंतुओं द्वारा खाद्य पदार्थ कौन सा है इसमें से? तो क्या दाल है उसमें, option number A, option number B शहद है, ऑप्शन नंबर सी फल है, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त में से एक से अधिक, या ऑप्शन नंबर ई उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आपको देखना है इसमें से ए है, बी है, सी है, डी या फिर ई है। तो पांचों में से कौन सा सही हो सकता है इसमें से? तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा ऑप्शन बी। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, क्या है? शहद है, जंतुओं द्वारा प्राप्त होता है, ठीक है, बाकी सब पादपों द्वारा प्राप्त होता है। अब बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है कि इनमें से कौन सा रेशेदार फसल है? रेशेदार फसल समझते हैं आप, जिसमें रेशा होता है। ये जूट है, कपास है, नारियल है या सनई है। अब ए है, बी है, सी है या फिर डी है, आपको देखना है। अब ये सनई हो सकता है, कपास हो सकता है, जूट हो सकता है या नारियल हो सकता है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ई है, उपयुक्त में से एक से अधिक, यानी कि उपयुक्त में से एक से अधिक, यानी कि इसके एक से अधिक आंसर, क्योंकि नारियल में भी देखेंगे रेशेदार फसल है एक तरीके का, जूट भी देखेंगे, कपास भी देखेंगे, सनी भी देखेंगे, तो उपयुक्त में से एक से अधिक ही इसका आंसर होगा। ठीक है, ये ध्यान रखना रेशेदार फसल में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है आपका कि फसल चक्रण से मिट्टी की उर्वरकता का क्या प्रभाव पड़ता है। अब मिट्टी की जो उर्वरता है, फर्टिलाइजेशन है, उसमें क्या फर्क फर्क पड़ेगा? बढ़ जाती है उर्वरकता, घट जाती है, अपरिवर्तित हो जाती है, या उपयुक्त में से एक से अधिक होगी, या फिर उपयुक्त में से कोई भी नहीं। तो जो डी और ई ऑप्शन है ये तो एक तरीके देखेंगे हर जगह सेम देखने को मिलेगा। फोकस हमको रखना है केवल तीन ऑप्शन पे, इसलिए ये ईजी भी है। भले आपको पांच ऑप्शन देखने को मिल रहा है बट ये ईजी है। फसल चक्रण में मिट्टी में किस पे होता है फोकस? उर्वरकता पे। तो उर्वरकता क्या होती है? बढ़ती है, घटती है। तो ऑप्शन है जो है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर ए सही है, बढ़ जाती है, उर्वरकता क्षमता बढ़ जाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है आपका कि मिट्टी को उलटने पलटने एवं पोला करने की प्रक्रिया, यानी उलटने पलटने और पोला करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? निराई कराती है या जुताई कराती है या बुआई कराती है, या डी या फिर ई, जो भी आपका आंसर होगा आप देख सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का क्या कहेंगे? मिट्टी को उलटना पलटना और पोला करना, ये बेसिकली आपका किसका है? कल्टीवेशन का काम है। किसका? जुताई करने का। यानी कि जब आप खेत को जोतते हैं तो जो आपके जो आपके वीड्स होते हैं, जो खरपतवार होते हैं, वो भी उलट पलट जाते हैं, मिट्टी पोली जाती है और जो उर्वरकता क्षमता है वो एक तरीके से दोबारा से जो है एक चक्रण में आ जाती है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। तो अब क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट का कहता है कि दानों को भूसे से अलग करने का क्या कहलाता है? निराई, भंडारण या थ्रेसिंग, या डी या फिर सी। ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कि दानों को जब भूसे से अलग करते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं ऑप्शन नंबर बी थ्रेसिंग। ठीक है, तो बहुत सिंपल सा ये। इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी थ्रेसिंग कहते हैं। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ठीक है, क्वेश्चन क्या कहता है कि इनमें से कौन सा खरपतवार का एक उदाहरण है? अब उदाहरण खरपतवार का कौन सा है? गाजर घास है, मसूर है, जूट है। ए है, बी है, सी है या फिर डी है। आपको इसमें से सही आंसर देना है। तो question number nine, question number nine का सही आंसर क्या हो सकता है इसमें से? Option number B. अब ये नाम तो चल रहा है पता, गाजर घास थोड़ा अलग से है। घास आ गया ना, घास अपने आप ही उगती है। अपने आप उगने का मतलब क्या? खरपतवार, वीडिंग है। इसके लिए क्या यूज़ करोगे? इसके लिए आप या तो टू यूज़ करोगे या टू डी यूज़ करोगे। टू डी टू क्या है दोनों? दोनों वीड विसाइड्स हैं, यानी कि वीडिसाइड्स मतलब जीवाणु को मारने की दवाई है, ठीक है। कौन से जीवाणु? खरपतवार के। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। अब क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर टेन कहता है कि इनमें खरीफ फसल का उदाहरण कौन सा है? खरीफ फसल का उदाहरण कौन सा है? कि गेहूं है, राई है, आलू है, और या फिर डी या फिर सी। ये आपको याद रखना पड़ेगा। तो खरीफ फसल का इसमें से उदाहरण कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त में से कोई भी नहीं है। तो खरीफ फसल का उदाहरण इनमें से कोई नहीं है। आलू, गेहूं, राई कोई भी इसमें से उदाहरण नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कहता है कि फसल को अनाजों को अलग करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अब फसल से फसल से अनाजों को अलग करने की बात कर रहा है, ठीक है। फसल से अनाजों को अलग करना है, कटाई है, दानी है या ओसाई है। तो इलेवेंथ का क्या होगा इसका सही आंसर? या फिर डी भी हो सकता है या फिर ई भी हो सकता है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, दानी करना, ठीक है। तो दानी करने का मतलब क्या होता है एक तरीके का? दानी या दौनी जब फसल फसल से अनाजों को अलग करा जाता है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कहता है आपका? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कहता है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व ये कहता है कि जब भी, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कहता है कि जब भी ऋतु के आधार पर निम्न में से कौन सा फसल सबसे कम प्रचलित है? ऋतु के आधार पर निम्न में से कौन सा फसल सबसे कम प्रचलित है? अब ऋतु के आधार पर बताना है आपको। अब ऋतु के आधार पर क्या खरीफ हो सकता है या रबी हो सकता है, मिश्रित फसल हो सकता है, या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक, या उपयुक्त में से कोई भी नहीं हो सकता है। तो ए बी सी डी जो आपका आंसर होगा ट्वेल्थ का, वो आप देख सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर बारहवें का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मिश्रित फसल जो होती है ऋतु के आधार पर जो है फसल सबसे कम प्रचलित है। किसके आधार पर? ऋतु के आधार पर। बाकी ऋतु के आधार पर खरीफ है, रबी है और जायद भी है, तीनों ही है, पर मेनली रबी और खरीफ ज़्यादा ही फसल मेनली फेमस है ऋतु के आधार पर, पर बोलेंगे आप तीन ही, ठीक है, मिश्रित नहीं है। आगे बढ़ जाते हैं। शैल कणों के शैल कणों और ह्यूमस के मिश्रण को क्या कहते हैं? अब शैल कणों और ह्यूमस के मिश्रण को क्या कहते हैं? मिट्टी कहेंगे, गाद कहेंगे, अपक्षय कहेंगे, या इनमें से एक से अधिक हो सकता है, या फिर एक कोई भी नहीं हो सकता। तो ए बी सी डी कौन सा आंसर होगा? थर्टीन का होगा ऑप्शन नंबर ई, उपयुक्त में से कोई भी नहीं। शैल कणों और ह्यूमस के मिश्रण को कुछ भी नहीं कहते, इनमें से कोई नहीं सही आंसर है, ठीक है।
अब क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का कहता है, कुतरने में सहायता करने वाले दांत निम्न में से कौन से होते हैं? अब कुतरने मतलब यानी कि जब चूहा करता है, क्या करता है, कुतर देता है कपड़ों को, है ना, कपड़ों को, धागों को, चप्पल को। तो कुतरने से संबंधित कौन सा दांत प्रयोग किया जाता है ये बताना है आपको। अब क्या कृंतक है, रंधक है, अग्र अग्रचर्वणक है, यानी कि इसमें देखेंगे मोलर है, प्री मोलर है, या फिर आपका देखेंगे मोलर होता है। तो ए है, बी है, सी है, डी है, कौन सा इसमें? तो ऑप्शन नंबर इसका फिफ्टी फोर्टीन का क्या होगा, फोर्टीन का होगा ए हमारा। फोर्टीन का क्या होगा हमारा ए। कृंतक जो होता है, कृंतक मतलब आपका इनसीजर होता है। इंग्लिश में क्या कहते हैं इसको, इंग्लिश में कहते हैं इसको इनसीजर। इनसीजर मतलब आगे के जो दो दांत होते हैं, ऊपर के और नीचे के, उनको क्या कहते हैं, कृंतक कहते हैं। काटने के काम आता है, कुतरने के काम आता है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का कहता है, फिफ्टीन कह रहा है भाई कि निम्न विकल्पों में से कौन फसलदार फसल है, यानी कि कौन सी फलदार फसल है। फलदार मतलब इसमें फल उगता है, नींबू है, गेहूं है, धान है, या डी है, या फिर ई है। तो कौन सा सही आंसर होगा? तो फिफ्टीन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, नींबू। नींबू में फल लगता है, फलदार फसल है ये। कैसी है? फलदार फसल है, ठीक है। बड़े क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर। निम्न विकल्पों में से कौन सिंचाई के लिए जल का स्रोत नहीं है? सिंचाई के लिए जल का स्रोत क्या है, क्या नहीं इसमें बताना है। साइफन है, नदी है, तालाब है, या ए है, बी है, सी है, डी है, ई है। तो कौन सा सही होगा? सिक्सटीन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो इसमें से नहीं पूछा है, ध्यान रखना, ये भी पूछता है ऐसे करके कि नहीं है या फिर नहीं हो सकता। तो साइफन जो है ये एक प्रकार के सिंचाई के जल का स्रोत नहीं है, बाकी नदी तालाब तो पता ही आपको, इजी था ये, ठीक है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की ओर। सेवनटीन का कहता है, सेवनटीन कहता है कि एक लीटर जल जिसका तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस हो और एक लीटर जल जिसका तापमान आपका क्या हो, फोर्टी डिग्री सेल्सियस हो, आपस में मिला दें तो पूरा जल का तापमान कितना होगा। तो यानी कि ज़ीरो डिग्री में फोर्टी डिग्री लीटर जल मिलाया जा रहा है तो कितना होगा आपको बताना है। ये आपको थोड़ा सा माइंड लगाना है, कॉमन सेंस लगाना है और सेवनटीन का आंसर आप दे सकते हो, ठीक है। तो ए है, बी है, सी है, डी है, तो कौन सा होगा? तो जाहिर सी बात है ज़ीरो डिग्री में आप जब फोर्टी डिग्री मिला रहे हो, जल किसका मिला रहे हो, फोर्टी डिग्री, फोर्टी डिग्री मतलब क्या है, तो अधिक है, ये ज़ीरो डिग्री क्या है, कम है, तो ऑप्शन नंबर सी होगा, दस से चालीस डिग्री के बीच रहेगा वो, ठीक है, ये ध्यान रखना, ऑप्शन नंबर सी है सेवनटीन का। अब अगला क्या है, एटीन का, वर्मिंग कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट जो होता है खाद है एक तरीके की, का प्रयोग, प्रयोग में क्या आता है। अब इसके वर्मी कंपोस्ट बनाने में क्या प्रयोग किया जाता है ये पूछ रहा है बेसिकली। लेंचा प्रयोग करते हैं, बरसेम प्रयोग करते हैं, या फिर केंचुआ प्रयोग करते हैं, या फिर इनमें से दो से अधिक, या फिर कोई भी नहीं। तो जाहिर सी बात है इसमें हम पता है वर्मी कंपोस्ट में ऑप्शन नंबर सी केंचुए का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या कहता है हमारा, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कह रहा है कि वे पदार्थ जो, जो अपने में से ऊष्मा को आसानी से गुजरने देते हैं, क्या कहलाते हैं? अपने में से ऊष्मा को आसानी से गुजरने देने वाले अब कुचालक हैं, चालक हैं, अर्धचालक हैं, या कंडक्टर है। अब कंडक्टर है, नॉन कंडक्टर है या सेमी कंडक्टर है, तो आपको ये बताना है। तो क्वेश्चन नंबर क्या है आपका इलेवन। इलेवन मतलब पूछ रहा है कि ऊष्मा को आसानी से गुजरने देने वाले हैं। अब ये आपने पढ़ा होगा, ये आपने Science में बिल्कुल अच्छा आसानी से पढ़ा है कि ऐसे जो अपने आप को गुजरने देते हैं, अपने आप को मतलब अपने से ऊष्मा गुजरने देते हैं, उनको हम क्या कहेंगे? ऑप्शन नंबर बी चालक कहेंगे। यानी कि वो चालान यानी कि चलने दे रहे हैं, किसको चलने दे रहे हैं? ऊष्मा को चलने दे रहे हैं, इसलिए उसको क्या कहेंगे? उसको कहेंगे चालक, तो ऊष्मा से गुजरने दे रहे हैं, ठीक है। अब लास्ट एक क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। ट्वेंटी क्या कहता है हमारा, निम्न में से कौन सा प्रतिजैविक के उदाहरण है? प्रतिजैविक के उदाहरण है। तो अब पेनिसिलिन है, या ट्राइसली ट्राइस्क्लिन है, या स्ट्रेटोमाइसिन है, स्ट्रेटोमाइसिन है। अब स्ट्रेप्टोमाइसिन है या पेनिसिलिन है या टेस्ट्रोसाइ टेट्रासाइक्लिन है, ठीक है। तो इसमें आपको आप ऑप्शन देना, ए है, बी है, सी है या डी है। अब डी मतलब दोनों में से कोई भी हो सकता है, सी मतलब कोई भी नहीं हो सकता है। ये थोड़ा यहाँ पर प्रिंट बहुत ज़्यादा वैसा है, इसलिए इसको पढ़ने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है। बाकी जिसने पढ़ा होगा वो समझ गया होगा इसमें पूछ क्या रहा है ये। तो इसमें ये पूछ रहा है निम्न में से कौन सा प्रतिजैविक का एक उदाहरण है, ठीक है। तो प्रतिजैविक में से कौन सा उदाहरण है, तो इसका आपका ऑप्शन होगा option number D. Option number D क्या है कि टेट्रासाइक्लिन है। क्या है? टेट्रासाइक्लिन। टेट्रासाइक्लिन क्या है? इनमें से प्रतिजैविक का एक उदाहरण है, ठीक है। I hope आपको मज़ा आया हो। अब आपका कितने मार्क्स बने, कितना आपको समझ में आया हो, कितना नहीं आया है, आप उसको रिवाइज करें टॉपिक को। और इसी तरह से हम नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में मिलेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए Mission Kvs.